मेरे दोस्तों के आने की सारी तयारी हो गई है हेई, ध्यान से, कमरे में बॉल से कौन खेल रहा है? ये मेरे दोस्त है स्पोर्टी एमा, नाज़ग जैना और रॉकर वेटी मैं तो बिल्कुल भूल गई थी कि ये साथ में तबाही मचा देते है गर्ल्स, फ्लीज, रुक जाओ, काउच से उत्रो, रुको, नहीं, ध्यान से मैंने इनके साथ कैंपस पे रहने का क्यूं सोचा इनकी वज़ा से मैं निकाली जाओंगी और नैसा में कांग करने का मेरा सप्ता कभी पूरा नहीं होगा रखो, बस, तुमने कमरे को बरबाद कर दिया तुमने मेरा फेवर्ट रूम ट्रेक लोगो भी फार दिया हम सब ठीक कर देंगे और तुमारा कमरा बड़ा सा लोगो बन जाएगा क्या हम ट्रूम ट्रेक रूम बनाने वाले हैं? बड़िया, फिर चलो काम पर लगते हैं हम पहले सारा कच्रा साफ करेंगे इसे पकड़ो वैमा, तुम्हें ये ट्रेनिंग कैसे लगी? आउच! ठीक है गर्स, हम एक दूसरे के पास बेड लगाने वाले हैं अब क्या करें? हमें इने पेंट करना हुगा, हमारे पास पेंट नहीं है हम इसे शॉप से खरी देंगे चलो गल्स हाई, गुड आफ्रनून मुझे यहाँ बहुत सारी बड़िया चीज़े दिख रही है ओ, एक पील मैं मजबूत हूँ वाउ ओप्स ठीक है, यह वापिस करो और टूल्स फिर शक्रिया, तुम्हें कितने पैसे देने है तुम चार लोग हो और तुम्हें मुझे एक हजार दो सो डॉलर्स देने है कितना? हमें एक हजार दो सो देना है लेकिन हमारे पास सरफ तीन सो है फिर चले जाओ यहां से, निकलो मैं इनसे बहुत परिशान हो गया हूँ ये टूम्ट्रिक देखकर अपने लिए सीक्रिट रूम्स, बेड्स, वाटर पार्क्स बना रही है फ्यू, प्लाइवोड बनना आसान नहीं है तूल्स उठाने बहुत मुश्कल है चलो काम पर लग जाते हैं गल्स हमें फसाड और बीट्स को साथ में लगाना होगा लेगो पर इन्वेस्मेंट जितना भरो से मन्द है उप्स, लगता है मैं यहां फस गई हूँ बूम, बढ़िया अब हमें फसाड पेंट करना है चलो शुरू करते हैं बुरा नहीं है हम कौन सा रंग चुने इनी मेनी मुझे नहीं पता आगे क्या होता है पिंक कलर ठीक रहेगा यहां ब्लाक नहीं है रंग चुनने में मेरी मदद करो ट्रूम ट्रिक लोगों में कौन सा कलर है कॉमेंस में बताए देखो, यह ब्लू है बल्कुल ब्रश से पेंट करना बोरिंग है हाटकोर रॉकर्स रूल्स फॉलो रही करते वो उन्हें तोड़ते है तो चलो इस हॉल में रॉक एंड रॉल करे पेंट को यह गाना पसंद आया वाउ, और थोड़ा और चलो बेवी, कमाल दिखाओ हाँ, बढ़िया उप्स, माफ करना मैं जियादा जोश में आ गई थी अब आराम करते है आउच, मेरे सर पर बहुत बार लगती है अच्छा हुआ इसमें कुछ जरूरी सामान नहीं है मुझे पिलो चाहाए लेकिन मुझे कहां मिलेगा मेरे पास एक आइडिया है बैटी, हाँ, क्या मेरी तरफ कुछ पिलोस फेको ठीक है अब क्या फेकों कोई पिलो नहीं बचा शायद ही चलो भी तुम क्या कर रही हो बैट बस थोड़ा और मुझे ये पसंद है नाही उप्स, माफ करना हनी मैंने ये जान बूच कर नहीं किया क्या तुम ठीक हो? नहीं बॉल और तूटा हुआ फ्लार पॉट मैं इसे जरूर ठीक कर दूँगी मैं बॉल से नया फ्लार पॉट बनाऊंगी ये और अच्छा लग रहा है बस कोई गलती से इससे टकरान आ जाए मुझे स्किपिंग रोप का इस्तेमाल करना होगा मैं नया खरीद लूँगी और इससे मैं अपना फ्लार पॉट लटकाऊंगी बढ़िया मैंने किसकी उपर पैर रख दिया? फ्लार पॉट ट्रेनिंग टाइम हो गया अगर बॉल अब फ्लार पॉट है तो फ्लार पॉट बॉल होगा ठीक है उप्स तुम क्या कर रही हो? मेरी सारी किताबे गिर गई और मेरे पास इससे ज्यादा ज़रूरी कुछ नहीं है मुझे माफ कर दो मैं ये दुबारा नहीं करूँगी ओ नहीं नहीं मुझे मदद करनी होगी मैं पहले तैयार हो जाओ रुको स्काई मैंने तुम्हारी कीमती चीजों को बचा लिया बहुत अच्छे शक्रिया इन्हे बेट पर रग दो प्रोटेक्टर की शेफ बढ़िया है क्यों ना? ओ हाँ अब मेरे पास बढ़िया शेफ है बढ़िया ओ नहीं प्लीज आवास मत करो मैं एक्जाम की तयारी कर रही हूँ माफ करना मैं तुम्हें परिशान नहीं करना चाहती थी मिरर बहुत छोटा है मुझे इससे बड़ा बनाना होगा ऐसे हाँ इस दुनिया की सबसे प्यारी लड़की कौन है? खेर बल्खल मैं हूँ मेरी दिवार अबैमा के दिमाग की तरह खाली है मेरी पास एक आइडिया है मुझे कुछ चीज़े चाहेंगे ग्रेड चलो भी ये काम नहीं कर रहा ठीक है मेरी दिवार को सजाने के लिए यहाँ पक्का कुछ होगा कोई भी अच्छी चीज़ यहाँ बना है हेई बहुत हो गया मेरी दुकान से चली जाओ उसे मालूम नहीं मैं भेज बदलने में माहिर हूँ बस एक लूजर को उल्लू बनाया है ओ बैटी कितनी अच्छी कैप है मुझे ये पहनने दो नहीं तम नहीं समझ रही हो रेन कोट बहुत स्टाइलिश है मैं इंग्लिश डेटेक्टिव लग रही हू ये सब अभी वापिस करो चलो भी मुझे ये चैरा याद है इसे मैंने पहले कहीं देखा है वैसे मूच तुम पर अच्छी नहीं लगती एक मेरा टुको मैं समझ गया निकल जाओ उसे दोबारा बोलने की जरुएत नहीं है उसे तीन बार बोलने की जरुएत है लेकिन अब मेरे पास ग्रेट है अब ठीक है आउच कम से कम इस बार सर पे नहीं लगी ये मेरा डंबल है ये यहाँ कैसे आया बनाओंगी ये बड़े हो जाएंगे और मेरे पास बहुत सारे मेगनेट्स होंगे लेकिन अभी मुझे डंबल के लिए शेल्फ जाए बढ़िया शक्रिया बैटी एक मेगनेट पहले ही बड़ा हो गया है मैं इसे वापिस रख देती हूँ और इसे मुलायम बनाने के लिए थोड़े प्रिलोस रखते हैं ऐसे हेई ये देखो बुरा नहीं है मुझे भी फणी चल चाहिए इससे लिप्स बड़े होते हैं शायद ये परफ्यूम को भी बड़ा कर दे वाउ हाँ हाई मेरे प्याने सब्सक्राइबर्स मेरा टेबल देखो बैटी इधर आओ कौन मैं? कभी नहीं मैं रॉकर हूँ हाई मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स प्यारे बैटी आगई ये चेर देखो मुझे एक भी लाइक नहीं मिला और जैनी को बहुत सारे मिले हैं दोस्तों प्लीज ये विडियो लाइक करें वाउ कितना अच्छा शांडिलियर है मैं इसे खरीदूँगी मैं इसे कहां लटकाओ? मेरे पास एक आइडिया है स्काई ध्यान से मुझे माफ करना मैं बिसी हूँ मैं नया शांडिलियर लटका रही हूँ मैं लाइट कैसे जलाओ? मेरे पास एक आइडिया है वाउ, एमा, तुम्हारा वज़न बहुत बढ़ गया है तुम्हें वर्क आइडिया करना होगा एक्सरसाइज बाइक कैसी रहेगी? हाँ, शक्रिया मुझे अभी दो जादी बढ़िया ये बहुत अच्छा लग रहा है शक्रिया गर्स, चलो फोटो ले बोलो ट्रोम ट्रिक आँ, एक्सक्यूज मी आपके लिए ज़रूरी डिलिवरी है ये ट्रोम ट्रिक का लेटर है मुझे विश्वास नहीं हो रहा इसे जल दे निकालो उन्होंने मुझे एक्ट्रेस बनने का मौका दिया है ये मेरी जिंदिगी का सबसे अच्छा दिन है हाँ, हाँ, शक्रिया मैं जानती हूँ, मैं सबसे अच्छी हूँ हेई, हलो स्काई, हम आ गए क्या उसे लगता है कि वो अब हमसे बहतर है आओ, गर्स, इधर आओ हलो, गर्स देखो, ये मेरे साथ एक नया विडियो है यह भी यूट्यूब पर नहीं आया वाँ, उसने ये कैसे किया हाई स्काई हमेशा से चाहाती थी उसका अपना घर और परिवार हो पर वहीं, उसे और्फनेज में रहना पड़ा जिन्दगी बहुत खराब है कुछ लोगों को अमीरों वाली जिन्दगी जीने की किस्मत मिलती है और बागियों को कुछ भी नहीं मिलता स्काई लगी है, इस बार उसके सर पर इट नहीं गिरी पिशली बार के बाद उसने तस्वीर बनाई अमीर फैमिली अपना गोल्ड बार लेने नीचे आई शायद इस काई नाम के नधी डायमेंड भी हमारे काम आ जाए सब हमेशा के लिए बदलने वाला है वो एक आर्ट वर्प, गोल्ड और जूर्डी से भरे खुबसूरत घर में रहते है अगर स्काई को ये सब पसंद नहीं आया तो वो चोरी करकर देश के बाहर भी जा सकती है पर एम और जैक्सन को एक मौका देना चाहिए उनके पास टेरी नाम का एक बटलर भी है उसे सिर्फ जरूरत पढ़ने पर ही बुलाना सकाई को इसकी अवास बहुत पसंद आई पर सिर्फ उसी को उसके नए डाड ने उसे घर का मैप दिया ताकि वो खोई नहीं बहुत बड़ा है, मेरा मतलब है मैप, सकाई नहीं अपने रूम तक पहुँचना उसके लिए खजाना दूरने जितना मुश्किल होगा अजीब बात है इतना बड़ा घर और एक भी एलिमेटर नहीं है बिचारे टेरी को उसका इतना बड़ा सूट के सुठा कर ले जाना होगा नजाने ये छोटी सी लड़की इसे यहां तक कैसे लाई वैसे जितनी दिखती है वो उससे काफी ज़्यादा ताकत्र है मुझे पूरा विश्वास है इसमें वहीं इटे होंगी जो सकाई पर गिरती रहती थी चलो देखे मैने सही सुचा था पर वो सिर्फ अपने पर्स का ही इस्तिमाल करती है ये रहा उसका नया तमरा सकाई बहुत खुश है ये उसके सबनों से भी बहतर है ये सकाई की जिंदगी का सबसे अच्छा दिन है उसे कुरे दान के पीछे सड़क पर कारपोट बॉक्स पर सूने की आदत है पर अब उसके पास अमीर डाड है उसे बेट की आदत डालनी होगी और इस बात की भी कि जैक्सन उसके सारे सबने सच कर सकता है वो कमाल है सकाई को पैसो का जादू बहुत अच्छा लगा इससे सिक्के चीज़ों में बदल जाते है उसने सिक्के तो बहुत देखे है पर ऐसा कुछ नहीं देखा क्या बात है ये बलून एनिबल्स नहीं है अस्ती जादू है पर सकाई अभी भी जमीन पर सोना चाहती है कमर के लिए अच्छा होता है पेरेंटिंग मुश्किल है सकाई के पास घर, परिवार और अपना खुद का रूम भी आ गया वो और क्या चाहा सकती है हाँ, जाहिर है पैसे खर्चना पेरेंट्स के प्यार को जाचने का यही सही तरीका है जैक्सन कंजूस नहीं है सकाई जानना चाहती है कि उनकी अच्छाए की कोई लिमिट तो नहीं है पैरेंट्स जानना चाहते है उनकी नई बेटी क्या कर रही है सकाई कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट पर काम कर रही है कितनी अच्छी बात है ये नमी बची कुछ से कुछ बनाने की कोशिश कर रही है पर इससे बहुत शोर हो रहा है और अब अच्छा नहीं लग रहा है शायद हमें बच्चे की जगा डॉग लाना चाहिए था पर क्या डॉग इस तरह का टेबल बना सकता है शायद अब कमरे से पेट की बदबू आ रही है डाड़ी भी कुछ चीज़े कर सकते है चुटकी बजाते ही वैनिटी में सबसे महेंगे मेकप प्रोडेक्स आ गए स्काइकूम बनी मैजिक के बारे में अभी बहुत कुछ सीथना है हाँ, चलो इस कमरे को थोड़ा खाली कर दो डाड़ी ने अपनी बेटी को घर का टूर देने का सोचा हाँ, हाँ, हमारे घर में वाटर पार्ट भी है विश्वास नहीं होता तुम बहाँ बिना कैप और टाल के नहीं जा सकते फूल में बहुत शेतान है चलो आगे बड़े ये मॉम का पसंदिदा रूम है ये स्पा है जहां वो अराम करती है और अपके एनरजी वापस लाती है डाड का यहाँ जाना मना है पर स्काय कभी भी जा सकती है उसे बहुत अच्छा लगा और उसकी अज़र एक अजीव रूम पर गई यहाँ क्लोनिंग होती है डाडी को इसकी ज़रूरत परती है स्काय का यहाँ जाना मना है पर क्या उसे रोका जा सकता है क्लोनिंग काम नहीं कर रही पर फिरी कौन है इजाज़त के बिना कमरे से बहार निकलना क्लोन्स के लिए मना है उनके लिए पास ही में एक खास सीक्रेट टाउन है नए घर में स्काय की पहली सुबा है ओ, ये कैसा बटन है वाँ, स्काय को अच्छा लगा यहाँ तो और क्या कर सकते है ओ, वाँ, अच्छी सर्विस है सुबा ही मूट बढ़िया हो जाएगा अब हम माम के परफेक्ट मेकप का डाच जान गई है उन्होंनों देखा, किसी ने टेबल क्लोट कार दिया है कहीं घर में मौट तो नहीं आ गया स्काय के बेंडाना पर शक हो रहा है इसका रंग भी टेबल क्लोट जैसा ही है ये एक आउक्शन से आया है और इसकी कीमत के बारे में स्काय सोच भी नहीं सकती एमा ने अपनी बेटी को क्लोजेट दिखाने का सोचा ताकि कुछ रिस्क ना रहे इसमें सब चीजे है पर इससे पहले के तुम देजाइनर समान को टच करो हाथ धोलो स्काय को मैनर सिखाने होंगे जब वो सड़क पर रहा करती थी तो उसको किसी ने हाथ दोने नहीं सिखाया वो अपनी नई मॉम को डरा रही है उसे कुछ पसंद आया पर वो दाम देखकर डर गई हरे लो फिर वही चीज स्काय भूल गई थी कि आप उसे पैसों की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है रेस का फेटाना सबसे जरूरी है हाँ बहुत सुन्दर लग रही है अंकल बिल के धीले लड़को वाले कप्रों से तो बहुत बहुतर है पर अभी वो अपनी हैट नहीं उतारना चाहती कितना खुबसूरक ब्रेकफास्ट है क्या आज कोई छुट्टी का दिन है अब स्काय के लिए हर दिन छुट्टी का है मॉम को अपनी बेटी को कट्मेरी के बारे में सिखाना होगा जब स्काय ने हातों से सूप पिया था तो एमा को उल्टी आने वाली थी पर हातों से केख खाने से बहतर और क्या होगा बाद में उंगलियां भी चार्ट चकते हैं ये बूनस की तरह है मॉम अपनी बेटी के बर्ताव से हैरान हो गई मॉम नहीं जानती कि स्काय ने हातों से खाया है या बर्तन से क्या आप कमेंट करके उन्हें बताएंगे पहले से शुक्रिया स्काय पुरा दिल गेम्स खेलती है और मॉम कुस्सा है क्योंकि वो अपनी बेटी से बात नहीं कर पा रही अरे उसका आइफोन पेपर से बना है जिसमें सिगनल भी अच्छे से नहीं आते ये परेशानी असानी से सॉल्ब हो सकती है अमीरों के बच्चे कार्टबोड आइफोन लेकर नहीं गूम सकते एमा के पास धेर सारे है वो अपनी पसंद का कोई भी रंग चुन सकती है ये सच में काम करता है पर ये हो गया असली आइफोन बहुत नाजुक होता है और तूट भी गया जो कार्टबोड वाले के साथ कभी नहीं हो सकता स्काय अपना कमरा साफ कर रही है इस मशीन से शांदार स्मूधीज बनती है बस इंग्रीडियन्स डाल ले होंगे सकाय ने आज से पहले कभी ऐसा कुछ नहीं देखा शेक्स तयार है उसे पीने में डर लग रहा है डाड़ी को अच्छा लगा पर ग्लास में जुराब आ गई अब उन्हें समझाया ड्रिंक का स्माट पेर जैसा क्यों था माम अपनी बेटी के साथ अपना रिष्टा सुधान्डे की खोशिश कर रही है तो उन्होंने उसके लिए खास गिफ्ट बनाया पर परिशानी ये है सकाय को कॉलिज टेस्ट में एफ मिला तो गिफ्ट कैंसल हो गया और जब तक रेट सही नहीं आएंगे तब तक नहीं मिलेगा पर बच्चों को सजा देना हमेशा उल्टा पर जाता है वो खुद को गिफ्ट देखने से कैसे रोकेगी ये एक सिक्योर लॉक है जो सिर्फ लाइक से खुलता है इस वीडियो को लाइक करें ताकि इसका ऐसे देख सके अब वो एक आम पीनेजर है जिसे कबूतर पकड़ने के बज़ाए अब बोरिंग होम पकड़ना पड़ता है ओ, मॉम आ गई वो कुछ मज़ेदार लाई होंगी वा, ये गोल्ड पेन है इसे समेस्टर में सबसे ज़्यादा ग्रेट जाएंगे ये सिर्फ एक पेन नहीं, जादू है जो वीश से लिख रहा हो ये उसके हाथ कंट्रोल करता है अब होम वक करने का समय है वा, अब वो बिना गलती करें लिख सकती है स्काय ने पेन छोड़ दिया और असाइमेंट खुद हो रहा है विश्वास नहीं हो रहा क्या बात है स्काय अच्छे ग्रेट से अपनी मॉम को इंप्रेस करना चाहती है पर इस ग्रेट की वज़ा माजिक पेन है मॉमी ने अपनी बेटी को गिफ देने का सोचा उनने बादा किया था है ना स्काय इसके काबिल है पेन को होमवग करते देखने में बहुत बड़ लग गया चलो जल्दी करो और खोलो देखो अंदर क्या है ये कोई रिमोट कंट्रोल है पर ये किस लिए है ये बटले टेरी है उसके अंदर चिप है जिससे उसे कंट्रोल किया जा सकता है जो स्काय चाहाएगी टेरी वो करेगा वो और क्या कर सकता है ओ हाँ रिलाक्सिंग बसाज टेरी तुम कमाल हो अरे उसे कैसे रुका जाए रिमोट नहीं चल रहा टेरी रुक जाओ सकाय अब सब सीख भी जा रही है और उसे बर्तनों से खाने की आज़त भी हो गई है माम ने टिनर के लिए उसका मन पसंद सकाय स्क्रेपर बर्गर बनाया वैसे हाथों से खाना ज्यादा आराम दायक था उसने अपनी माम को भी खाना सिखा दिया अब वो सकाय से भी ज्यादा अच्छे से खा रही है चलो शुरू करे ओ लगता है बेटी रेज से बहार हो गई उसका दाट तूट गया बर्गर में सिखा था डैट भी लुका चिपी खेल कर अपनी बेटी के साथ प्यार बढ़ाने की कोशिश कर रही है उन्हें अपने पैसो के पीछे चिपने की आधत है पर उससे सकाय को पागल नहीं बनाया जा सकता वो जैक्सन को छेट रही है और हार मानने का ना टकर रही है उन्हें जीतना पसंद है उनके लिए जरूरी है चलो देखते हैं वो अपनी बेटी को ढून पाते है या नहीं पैसो के फ्रॉर्ट की वज़ा से बहार के देश उन्हें ढून रहे है FBI अभी तक उसे ढून नहीं पाई तो डैड भी ढून पाएंगे अम्यूजमेंट पार्ट छिपने के लिए पूर्फिक जगा पर यहां काफी ठर्ण है मुझे कर्म कपड़े पहनने चाहिए थे अभी छिपना होगा पर एक परिशानी है तरवाजा सिर्ब बहार से खुलता है तैड़ी पास आ रही है इस तरह पकने जाना बहुत बेवभूफी वाला काम है पर वो फ्रीज भी नहीं होना चाहाती जिन्दा रहना जीतने से ज्यादा ज़रूरी है जैक्सन को अपनी बेटी मिल गई वो बिल्कुल सही समय पर आए वो स्टार्चु बनने वाली थी मौव अपनी बेटी को हाई आर्ट दिखा रही है पर क्योंकि वो सड़गों पर पली बड़ी है वो ग्रैफिटी के बारे में ज्यादा जानती है उसने अपने आर्टिस्टिक स्किल्स दिखाने और अपने पेरेंट्स का पोट्रेट बनाने का सोचा उसका तरीका थोड़ा अलग है पर रिजल्ट काफी अच्छा है वाँ इस पोट्रेट को देखकर पता चलता है ये परिवार कितना प्यारा और अमीर है एक छोटी से चीज़ की कमी है हाँ उनकी गोदली हुई बेटी हमें बस इस पोट्रेट को लगाने की सही जगा देखनी होगी पर इससे मास्टरपीस ढटने की कोई जरूर इप नहीं थी स्काई अपनी मॉम से मेकप के लिए मदद मांगती है उन्हें बहुत अच्छा मेकप करना आता है एमा अपने काम में बहुत बिजी है तो उसने जल्द बाजी में अपनी बेटी का मेकप किया पर थोड़ा मिस हो गया जाहिर है मॉम बिजी थी डैट क्या कर रहे है शायद वो टग अफ वार्ड खिलना चाहते है उन्हें कोई परिशान ही नहीं है लगता है स्काई जीत गई पर वो थोड़ी निराश है उसके पेरेंस के पास उसके लिए वक्त नहीं है वो फिर से अकेला महसूस कर रही है मॉम के पास एक बुरी खबर है उन्हें स्काई मिल नहीं रही पर उसके कमरे से एक लेटर मिला जैक्सन और एमा अच्छे पेरेंस नहीं बन पाए पर हर्म मत मानो अभी भी गलती सुधारी जा सकती है सकाई फिर से अकेली हो गई उसके पेरेंस ने से चीजों के लिए माफी मागी और उसे वापस लग्जूरियस मेंशन में आने को कहा और जाहिर है वो मान गई पर उसके पेरेंस को अपने काम के फोन छोड़ने होंगे वैसे जाकसन के पास एमा के लिए सर्फ्राइज है ये क्विंग माजिक ब्रोज है जिसका वो बहुत समय से इंतजार कर रही थी माजिक के वज़ज से उसके आसू किसी काम आ गए कीमती स्टोन्स ने उसे खुश कर दिया और अब वो और रोना नहीं चाहती और उन्होंने उसके बेट को अच्छे से सजा भी दिया हेलन पूरा समय अपनी बहन पर नज़ा रख रही थी वो अपना बेट भी सजाना चाहती है पर वो मौडन सेक्योरिटी सिस्टम की वज़ज से एमा की ग्लू गन चुरा नहीं पाई तो ये ऐसे काम करता है वो हमेशा बिना पूछे सामान ले लेती थी इससे उसे सबक मिलेगा कुछ खास नहीं है ये बस एक शटडाउन बटन वाला रिमोट है हेलन ने परिशान होकर एक सरवर को हायर किया अब वो उसे रख भी सकते है वो उसके सारे काम करेगा इनाम भी अच्छा है उसकी आँखें खुशी से ब्लू डार्मिंड्स की तरह चमकने लगी सर्विंट ने उसके लिए क्राफ बनाया और उसकी आँखें भी खुशी से चमकने लगी बहनों को लगा कि वो हेलन को प्रपोस कर रहा है वो बेचारा इस प्रेशर से डर गया उसे पहले अपनी मॉम से बात करनी होगी लड़कियों ने कॉंटे स्टार्ट किया उन्हें बॉल को गिरा कर ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स पाने होगी हेलन लगभग टेन के पास है करोलाइन अपने माजिकल डायमिंड से नजरे हटा ही नहीं पार रही हेलन को अपनी बेहन को अच्छे मूट में देखना अच्छा नहीं लगता उसे देखकर चलना चाहाई है हेलन के शैतानी चहरे पर एक स्माइल आ गई और करोलाइन ने हवा में एक जबरदस्त बाक फ्लिप लगाई पर उसकी रूबी उसकी तरह नहीं है उसके हजारों टुक्रे हो गए ये तो और भी बहतर है दुनिया ने कभी बेतना कीमतिक गार्लिन नहीं देखा होगा यहां तक कि हेलन भी केरोलाइन की खुशे देखकर हैरान है वो ऐसा तो कुछ नहीं चाहती थी हेलन बहुत जेलिस होगी एमा माजिक सीखने के लिए बहुत मेनद कर रही है अब ये बच्चों का बड़दे शो लग रहा है पर उसने बहुत जल्द ही अपने स्किल्स डेवलप कर लिए अगर आप चाहती है कि वो आपकी पार्टी में भी शो करें तो कॉमेंट्स में लिखे देखो उसने एक मामुली स्काफ से कितना प्यारा गार्लेंड बनाया अब उसका एमरॉल बेड और भी ज्यादा चमक रहा है बेहनों को बहुत पिसंद आया और तुम्हारी पार्टी डायमिंड से चमकेगी ये महंगे एरिंग्स एक सुन्दर फ्लार में बदल जाएंगे खूल शायद से उसका जादू हेलन के ट्यूल के साथ भी कुछ कममाल दिखाए उसने फोशशकी पर कुछ नहीं हुआ पर एमा ने इस रैक को एमरॉल ट्यूल में बदल दिया ये एमरॉल बेड में अच्छे से फिट हो गया हेलन को बुस्सा आ गया हमें उसे मागिक जूरी के साथ शान करना होगा लगता है वो अब ठीक है हलन ने अपने डामिंज को कारेट्स और डॉलर्स में मेजर करने का सूचा लगता है कमरे में अंधीरा है उसने अपने स्टोन्स और साथ खेलने के लिए धूप को अंदर आने दिया कितना अजीब है वो उसकी भेने लगती भी नहीं है इसका बतलब है वो उनसे प्यार करती है अब उसके पास भी अपने बेट के लिए शान्डिलियर है बेहनों को भी ये पसंद आया कैरोलाइन ने ट्रूम ट्रिक वीडियो को लाइक किया और देखो क्या हुआ जाइक करें और कॉमेंट में बताए कि आपकी जिन्दगी में क्या बदला क्या हैलन को अभी अभी एक मेसिज आया है कॉलेज के सबसे क्यूट लड़के ने उसे मेसिज किया है बदाई हो होट डॉफ के साथ वॉक इससे ज्यादा रोमांटिक और क्या हो सकता है बहुत कुछ पर यह उसके जिंदगी की पहली डेट है उससे ज्यादा से ज्यादा असने हेलन को चेपाना होगा पर परिशानी ये है कि उसके दाथों में कुछ पसा हुआ है लड़के ने उसे बहुत आराम से बताने की कोशिश की कितना शर्म नाग है ये उसे शादी तक टॉर्चर करता रहेगा जाहर है इस लड़के के साथ नहीं उसने टुटपिक से एक डार्मेंट निकाला हैंसम लड़के को ये ट्रिक पसंदा आई पता चला कि वो एक जूलर का बेटा है और एमा का भी एक बॉइफरेंट है पर किसी ने उसे आज तक देखा नहीं है बहनों को शक है कि वो खुद अपने आपको फ्लार्स और गिफ्ट पीच दी है अगर उसका बॉइफरेंट होता तो उसके पास सही नहीं है क्या उसे लगा कि एमा को पता नहीं चलेगा कैरोलाइन ने इसके लिए साफ मना कर दिया चलो एक लड़ाई से पता लगाते है कि मिरर किसे मिलेगा पर एमा के पास उसके स्केजूल में लड़ने के लिए समय नहीं है इस तरहां उसका मेकप खराब हो जाएगा यहां तक की एक एमरॉल मिरर भी उसकी सुन्दरता को अच्छे से नहीं दिखा पा रहा केरोलाइन आज कपड़े आइरन कर रही है डायमेंड उसका फेविट आइरनिंग मोड है काम करते होवे भी अमीर लगना अच्छा लगता है यह आइरनिंग मोड मामुली कपड़ों को भी कीमती बना देगा ओ, माफ करना बहन पर ये तुम पर अच्छा लग रहा है केरोलाइन समझने की कोशिश कर रही है क्यों उसके कमरे में क्या कमी है खेर, बलखुल, एक टेबल और एक अमीर लेडी के लिए कॉक्टेल कितना क्यूट है साथ में डिजर्ट भी मिला है केरोलाइन को बहुत भूट लगी थी पर डिजर्ट में काले बाल देखकर अचानक उसकी भूट मिट गई लड़किया बोर हो गई है उन्हें नहीं पता कि वो क्या करे वो टिक टोक कॉमेंट्स में सबको ट्रोल कर चुकी है एमा दस बार अपने आपको प्रोम क्वीन बनते हुए सोच चुकी है आगे क्या है एमा ने एक गेम का आइडिया सोचा प्रोम कॉप्स और उसकी फांटसीज ने उसे एक आइडिया दिया बहनों को कॉंटेस पसंद है क्योंकि उसमें हमेशा एक लीजर और एक विनर होता है रूल्स बहुत आसान है आपको अपना स्टोन ढूनना है हेलन ने पहले गेस किया और हार गई करोलाइन की बारी है आप उससे कुछ नहीं चीपा सकते पर आमा कपस को बहुत तेज तेज घुमा रही थी शायद से आपको याद हो कि कौन सा स्टोन कहा है कॉमेंट्स में क्ल्यू दे